एक टीचर जो 40's में थे उनका अपने स्टूडेंट के साथ अफेर हो जाता है प्रॉलम तब आया जब यह बाद लोगों को पता चलने लगके अब आगे क्या होगा यह हम आज के हमारे मुवी Carried Away यह 1996 के एक ड्रामा हॉलिवड मुवी में देखेंगे अगर आपको यह वीडिओ चलता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अभी नग्स दरीगे एक्स्वेशन स्टार्ट करते हैं हमारे मुवी का में क्यारेटर जिसका नामे जोसेफ इसे बच्पन में पेर में चोट लग गई थी इस वज़े से लंगडा कर चलता है अब उसके एच 46-47 है वो अभी अपनी मदर के साथ रहता है क्योंकि उसकी तबियत बहुत ही खराब रहती है नेकसिन में हम देखते है कि जोसेफ एक टीचर है और टाउन के स्कूल में बढ़ाते थे अभी अभी उन्हें पता चला था कि सेमिस्टर खतम हो जाने के बाद टाउन की स्कूल बंध हो जाने वाली है अब सारे बच्चों को एजुकिशन के लिए 50 किलोमेटर ड्राइव करना पड़ेगा आज स्कूल में और एक नियू स्कूल में जाइन किया जिसका नाम था कैथरीन कैथरीन एक बहुत ही ब्यूटिफुल से लड़की थी और सब लोग उसे ही देखते रहे गए जोसेफ के एक गल्फेंट थी जो उसी के स्कूल में काम करती थी इसका नाम था रोजली रात में हम रोजली के घर पर उसे डिनर करता हो देख सकते हैं रोजली का बेटा है जोसेफ का स्टूरेंट है ये दोनों बात कर रहे थे कि अब स्कूल बन होने वाला है तो उन्हें सीटी में जॉब मिल सकता है पर ये ओफर एकसेप्ट करने के लिए रोजली रेडी नहीं थी इतना जादा वो ट्रैवल नहीं कर सकती जोसेफ को भी पता नहीं था कि अब वो नेक्स्ट क्या करेगा रोजली ने कहा कि मेरे फार्म पर तुम फार्मिंग कर सकते हो पर जोसेफ को इतना अच्छा नहीं लगता ये दोनों छे साल से एक साथ थे तो रोजली वरी करती है क्या जोसेफ सचमुझ में उससे शादी करेगा जोसेफ कहता है कि प्लीज मुझे छोड़ कर मत जाना वो उसे प्यार तो बहुत करता है पर कमिट्मेंट से डरता है अगली दिन हम रोजली के बेटें जिसका नाम है रॉबर्ट इसको कैथरीन के साथ बात करता है देख सकते है कैथरीन उसे पुछते है का जोसेफ तुमारे फादर है रॉबर्ट ने कहा कि सिर्फ मेरी मदर और उनमें चक्कर चल रहा है स्कूल ख़तम हो जाने के बाद कैथरीन अपने फादर के साथ जोसेफ के यहाँ पर आई जोसेफ अपने लैंड बर हॉस वेगरा की केर रखता था टाउन के रीज़ लोग उनके अनिमल उसके हाँ छोड़ कर जाते थे जाधरीन के पास भी एक होस था तो यही छोड़ने लिए जोसेफ के बास आये हुए थे वादर जोसेफ के पैसे दे दिया गैथरीन इतने जल्दी अपने होस को छोड़ने के लिए रिड़ी नहीं थी थोड़ा टाइम वे उसे राइड करना चाहती थी उसके फादर को ज़रा लेट हो रहा था तो जोसिफ कहता है मैं उसे घर छोड़ दूँगा आप वरी मत कीजिए फादर के जाने की बाद कैथरीन जोसिफ से पुछती है कि अगर मैं यहाँ पर रोज आई तो क्या आपको कोई प्रॉब्म है जोसिफ कहता है कि दुम जब चाहो तब आ सकती हो कैथरीन ने कहा कि आप बहुत अच्छे टीचर हो जोसिफ ने कहा कि मैरा लास्ट येर है इसके बाद मैं टीचिंग नहीं करूँगा कैथरीन बुछती है कि आप दुसरा क्या करोगे जोसिफ को इसका आंसर पता नहीं था जोसिफ के एक होबी भी थी हंटिंग करना एक दिन हंटिंग करकर वो वापस आया तो उसके मदर को देखने के लिए डॉक्टर आय हुए थे मदर को कैंसर है तो उसके बाद जादा टाइम अब बचा नहीं है जोसिफ ने अगर अपनी मदर की फिर से टीटमेंट करवाए तो सिफ दो-तीन मेहने और जिंदा रहेगी मदर को इतनी जादा तकलिफ हो नहीं देना चाहता अगली दिन स्कूल में बढ़ा कर जोसिफ जब घर पर आया तो कैथरिन वहाँ सोही हुई थी उसे बात करती है इस जगा के बारे में पूछने लगती है जोसिफ जब अंसर कर रहा था तो कैथरिन अपने कपड़े निकालने लग गए ये बात उसे बहुत गलत लगी और वो यहाँ से चला जाता है जरा आगे जाकर उसने अपना माइंड चेंज कर लिया उसने बापस आकर कहा हमें अफेर करना चाहिए इसके बाद ये दोनों इंटिमेंट हो गए जोसेफ कैथरिन से बुछता है कि मेरे पहले तुमारे और भी बॉइफ्रेंड्स थे कैथरिन ने का कि आफकोर्स थे पर तुम मुझे बेस्ट लगे अगली दिन जब जोसेफ रोजली के साथ था तो इसी सिचूशन के बारे में सोच रहा था रोजली बुछती है कि क्या हुआ तो जोसेफ कहता है मैं पूरी लाइफ तुमारे प्यार में रहा हूँ रोजली कोई बाद अच्छी लगती है आजा सीटी के स्कूल के साथ इनकी मीटिंग थी इस मीटिंग में डिसकस हो रहा था कि जिन टीचर के पास प्रॉपर एजुकेशन है वो जाकर सीटी में पढ़ा सकते है जोसेफ के पास कोई भी डिग्री नहीं पर बहुत सालों से वो पढ़ा रहा था उसके पास experience है फिर भी ये बात जादा matter नहीं करती है वो उसे जॉब नहीं देते तो जोसेफ भी उन्हें गालिया देकर वहाँ से निकल आया राद में रोजली ने जोसेफ से पूछा कि अब टाइम आ चुका है तो मैं मुसे शादी कर लेनी चाहिए जोसेफ ने कहा कि मैं तुम्हें सिर्फ खुश करना चाहता हूँ रोजली कहती है मैं खुश हूँ पर जोसेफ कहता है कि तुम्हारे एक सज्बंड से जादा खुश हो रोजली इसे आंसर नहीं करती इस बात से दोनों बहुत अपसेट हो गए थे अगली दिन जोसेफ की मदर को देखने के लिए फिर से डॉक्टर आये हुए थे जोसेफ ने उसी वुल्फ को नोटिस किया वो जब घर पर आया तो कैथरिन उसका अल्डेडी वेट कर रही थी तो वो हमेशा उसके पास आ जाती और यह अपना अफेर कंटिन्यू करते मदर जोसेफ के लिए वरी करती थी पर जोसेफ ने कहा कि मैं ठीक हूँ आजकल वो बहुती खुश था वो फिर भी मदर ने आकर उसे बात कि वो कहती है रोजली मेरे पास आई थी उसने मुसे बात कि कहा तुम उसे शादी नहीं कर रहे क्या तुम मेरे मरने का वेट कर रहे हो जोसेफ कहता है कि मेरा अब जौब नहीं रहेगा यूसे प्रोवाइड कैसे कर सकता हो उसके साथ शादी कैसे कर सकता हो मदर कहती कि तुम ऐसा कुछ भी मत सोचो मेरे गुजर जाने के बाद तुमें हाउस सेल कर सकते हो रोजली की लैंड है जहाँपर तुम फार्मिंग कर सकते हो जोसेफ के पास एक बड़ा सा कोईन का पॉट भी था जिसमें बहुत सारे पैसे थे तो मदर कहती है अगर तुम उन्हें सेल करतो तो एक अच्छा हनीमून भी अफोड कर पाओगे अपनी लाइफ को तुम बेटर बना जोसेफ को भी बात अच्छी लगती है नेकसिन में जोसेफ सब को पोईटरी करना सिखा रहा था इसमें कैथरीन को उसने एक पेंटिंग को डिस्क्राइब करने के लिए कहा उसे कहती है कि किसी चीज़ को फिल करने के लिए आप उसे एक्सप्रियंस करो ऐसा जरूर ही नहीं होता यह जब सब वो बता रही थी तो रोजली यहाँ पर आकर जाती है जोसेफ इसे ज़रा ओकोड हुआ था सब लोग अपनी पोईटरी सब्मीट करते है तो कैथरीन ने अपनी पोईटरी में लिखा था कि अभी के अभी मुझसे मिलो स्कूल से घर आते वक्त वो जोसेफ की गाड़ी में ही आई जोसेफ उस पर गुस्सा था कहता है स्कूल में मेरे साथ फ्लर्ट मत किया करो जब कैथरीन ने उसे इतना अरजनली बुलाया तो वो डर गया था इसायद कैथरीन प्रिगनन्ट है कैथरीन गहती के ऐसा कुछ भी नहीं है वो जोसेफ फिर भी डर रहा था तो उसे चिडाने के लिए उसने हा कह दिया गाड़ी रोक कर जोसेफ बाहर आ किया वो असने लग की और गहती है कि इस सिर्फ एक मजाग था जोसेफ गुसे में कहता है अब मैं तुमारे पास कभी भी नहीं आऊंगा कैथरीन वैसे ही रोड पर उसे रिजाने लग गए घर आकर ये दोनों इंटिमेट हो जाते है एक दिन सुबा सुबा जोसेफ किया कैथरीन के फादर आए वो गहता है मैंने सुना तुम भी एक हंटर हो क्यों ना हम दोनों हंट करने के लिए जाए हंट पर आने के बाद कैथरीन के फादर ने जोसेफ से का जब मुझे जरूरत होती है मैं उतना ही हंट करता हू फादर कहते कि मुझे एक दिन लगा था कि मैंने कायोटी देखा वो बहुत ही इंटरस्टिंग एनिमल होते है वो हमेशा उनके जरूरत से ज़ादा हंट करते है अगर हम उनकी हंटिंग करे तो डिजरू करते है यहाई इस सीन का कायोटी का रिफरेंस डारेकली जोसेफ के साथ है कैथरीन के फादर ने और कहा क्यों एनिमल एक कुट्टे की तरह ही है यह सारी बाते जोसेफ है महसूस कर रहा था वो डरता है कि अगर कैथरीन के फादर को उसके बारे में पता चला तो उसका क्या हाल करेंगे आज कल अब जोसेफ की मदर की हालत और भी जरा खराब होने लग गई थी जोसेफ ने नोटिस किया था कि कैथरीन और रॉबर्ट एक दूसरे के अच्छे फ्रेंड्स बन गए कैथरीन जोसेफ से पूछा क्या तुम रोजली के साथ शादी करने वाले हो जोसेफ कहता है कि हमारे बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए तो कैथरीन ने बात उसे प्रामिस करती है यह जब इंटिमेंट हुए तो उन्हें एक साथ डॉक्टर ने देख लिया फिर डॉक्टर के साथ जोसेफ बात करता है डॉक्टर ने उसे कहा कि तुमने जो भी किया यह बहुत ही ज़ादा स्टूपीड है इससे तुमें कुछ भी नहीं मिलेगा जोसेफ कहता है कि मुझे मज़े आ रहे थे उसने अपने पूरी लाइफ में इस तरीके से कोई भी रिस्क नहीं लिया था और अब उसे मज़ा आने लग गया था वो जो भी कर रहा है इस बात को रिक्रेट नहीं करता एक दिन जोसेफ और रोजली जब कैफे में आये तब वहाँ पर कैथरिन और रोबर्ड भी खेल रहे थे इन दोनों को साथ देखकर कैथरिन रोजली के पास आई और कहती है आपका वेटा बहुत ही स्मार्ट है पर आज के लो ज़रा डिप्रेस रहता है जोसेफ और तुम शादी करने वाली हो यह बात उसे अच्छी नहीं लगती जोसेफ ने कैथरिन से कहा कि तुम इसके बारे में ज़्यादा वरी मत करो हमारा हम देख लेंगे इसके बाद जब जोसेफ रोजली को उसके घर पर छोड़ने के लाया तो रोजली उसके साथ इंटिमेट होना चाहती थी पर जोसेफ उसे मना कर देता है जोसेफ ने उसे यही कार में इंटिमेट होने के लिए कहा पर रोजली इस बात से मना करती है तो जोसेफ ज़रा गुसे में घर पर चला गया रागत में जोसेफ के साथ उसकी मदर बात करती है कहती है तुम्हें सब कर क्या रहे हो मदर को कैथरिन और जोसेफ के बारे में पता था जोसेफ कहता है कभी-कभी बुरी चीज़े करना भी बहुत फन होता है मदर भी फिर इस बात को ज़्यादा सीरिसली लेती नहीं आज रात बहुत बारिश हुए जोसेफ डारेक्ली रोजली के पास बहुच गया उसे अपनी सारी फ्रस्टेशन बता देता है वो गहता है हम दोनों की रिलेशन्शिप में पैशन ही नहीं है जो भी चीज़े हम करते हो बहुत ही जादा बोरिंग है मैं तुमारे साथ अलग-अलग प्लेसेज घुमना चाहता हूँ जैसे तुम अपने एक साजबन के साथ थी उसी तरीके से मज़े करना चाहता हूँ उनकी बोरिंग रिलेशन्शिप से तंग आ गया था एक्च्वर में जोसेफ जब 18 साल का था तब से रोजली से प्यार करता है पर रोजली जोसेफ के फ्रेंड के साथ थी उसी के साथ उसने शादी की थी उसका हाजबन फिर वार में चला गया और उसकी डेथ हो गए जोसेफ अपनी पूरी लाइफ रोजली को अपने फ्रेंड के साथ देखता आ रहा था वो हमेशा उनसे जेलस होता अब जब रोजली उसके साथ थी तो हमेशा एक लाइफ जो उसके साथ उसने इमेजिन की थी यह वो जीना चाता था यह सारी बात यह रोजली को लेटर पड़ा, इससे उसे पता चल गया कि जोसेफ और कैथरीन में अफेर है वो बहुत जादा गुस्सा हो जाती है उसने जोसेफ से कहा मैंने मेरी पूरी लाइफ तुमें दे दी और तुमने ये क्या किया जोसेफ कहता है कि तुम्हारी वज़े से मेरे बहुत सारे साल बरबाद हो गए थे मेरे यंग यर्स मुझे फिर से जीने थे इस बात पर और भी जादा अफसेट होकर वो चली गई रात में कैथरीन जोसेफ से मिलने के लिए आती है उसने कहा कि तुम मुसे शादी कर लो पर जोसेफ उसे मना कर देता है उसने कहा कि मैं रोजली से ही प्यार करता हू कैथरीन ने कहा कि तुम्हें इसके लिए भुगत ना पड़ेगा फिर जोसेफ रोजली को मनाने के लिए उसके घर पर गया वो गहता है कि मैं सिर्फ तुम्हारे पास रहना चाहता हूँ तू मुझे कैसा भी टीट करो मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा वो रात बर यही काउच पर सो जाता है अगली दिन जोसेफ के फ्रेंड डॉक्टर रोजली को समझाने के लिए उन्होंने कहा कि लड़की बहुत ही अजीव है जोसेफ ने भी गल्दी कर दी वो तुम्हें उसे माफ कर देना चाहिए रोजली बहुत रोधी है पर अब तक उसने जोसेफ को माफ नहीं किया रोजली का बेटा हमेशा चाता था कि रोजली और जोसेफ का ब्रेक अप हो जाए तो खुश था वो स्कूल में जोसेफ से बुच्छता है कि मेरे फादर कैसे थे वो हमें छोड़ कर क्यों गए उन्हें तो गवर्मेंट ने आर्मी जोईन करने के लिए कंपल सेरी भी नहीं किया था जोसेफ कहता है तुम्हारे फादर मुझसे हर काम में बेटर थे वो मेरे सबसे अच्छे बेस फ्रेंड थे पर इस टाउन से हो तंग आगे थे इसी वज़े सो यहां से हो चले के जाते जाते रोबर्ट जोसेफ से कहकर जाता है कि आज राद तुम्हारे पास कैथरीन के फादर आने वाले है ये बात सुनकर जोसेफ बहुत ही ज़दा डर गया उसने अपनी गन में गर निकाली और घर में चुछ जाता है कैथरीन के फादर आने के बाद उससे कहते है तुम यहां कर कह रहे हो मैं सिर्फ तुम से बात करना चाहता हू फादर ने कहा कि कैथरीन ने सीटी में भी यही सारी चीज़े की थी इसी वज़े से हम उसे यहां लेकर आये थे कैथरीन कह रही थी तुम उसे शादी करने वाले हो वो जोसेफ कहता है कि मुझे उसे शादी नहीं करने वाला वो एक अच्छे लड़के को डिजर्व करती है कैथरिन के फादर ने कहा कि उसने तुमें भी फसाय हुआ है ये बात अब तक तुमने रियलाइज नहीं कि ये सब कहे कर वो यहां से चले गए रात में कैथरिन जोसेफ से मिलने के लाए वो गहती कि तुम मुझे शादी क्यों नहीं करते जोसेफ ने कहा कि हम दोनों में एज डिफरेंस बहुत जादा है तुमें किसे बहुत अच्छे लड़के से शादी करनी चाहिए वो उसे कभी भी खुश नहीं रख पाएगा हम दोनों ने बहुत अच्छा टाइम एक दूसरे के साथ स्पेंट किया मैं इसे जादा अब कंटिनू नहीं करना चाहता कैथरिन हर्ट हो गए वो गहती है मैंने कुछ बुरी चीज़ की है बाहर अचानक से जोसेफ ने नोटिस किया कि आग लग चुकिया उसके सारे अनिमल्स के घर को कैथरिन ने आग लगा दी थी वो उने बचाने की कोशिश करता है वो इसमें कैथरिन का होच जल कर मर गया जोसेफ ने फूचा कि तुम ने ऐसा किया क्यो कैतरिन कहती है कि मुझे लगा था कि तुम उन्हें बचा लोगे इसके बाद उसकी लाइफ से चली कि अब जोसेफ डिसाइड करता है कि सब चीज़े छोड़ कर वो रोजली के पास जाएगा उसने अपना कॉईन कलेक्शन सेल कर दिया रोजली के साथ शादी करकर उसके साथ यो वर्ल देखना चाता था रोजली जोसेफ से कहती है कि मुझे पता था कि तुम उसे प्यार करते हो पर इतने साल में तुमें इग्नौर करती रही जो भी जोसेफ ने किया यो उसे अपनी गलती भी लगती थी वो से कहती है कैतरिन के साथ तुम्हें कुछ भी कमिटमेंट नहीं करनी थी इसी वज़े से तुम उसके साथ थे जोसेफ कहता है कि शायद ऐसा हो सकता है पर मैं पूरी लाइफ तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ लाइफ में आगे के सारे अडवेंचर तुम्हारे साथ में देखना चाहता हूँ कैतरिन अब यहाँ से चली गई तो रोजली को भी जादा प्रॉलम नहीं था वो भी जोसेफ के साथ ही रहना चाहती थी उसे माफ कर देती है हम देखते हैं जो से हमेशा जीज जगाँ पर जाना चाहता था यह रोजली के साथ वहाँ पर गया है इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आते हैं तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूवी के साथ तब तक लिए धैंक्यो और आप अपने आपका ख्याल रखिया